Hello guys, welcome to my channel. My name is Ruchi Pundora. So हम अपनी सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे। हम सीरीज़ में पढ़ रहे थे class 12th की मैथ्स की Ncert का एक्सरसाइज 3.1। लास्ट वीडियो में मैंने आपको क्वेश्चन नंबर फिफ्थ कराया था। इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर सिक्स को कवर करेंगे। सो, बिना किसी देरी के इस क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहता है? इसने कहा है find the values of x, y and z from the following equations. So इस क्वेश्चन में बेसिकली कहा है कि मैंने आपको कुछ इक्वेशंस दी हैं, उन इक्वेशंस में से आप x, y और z की वैल्यू को फाइंड आउट करो। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास तीन इक्वेशन है। ठीक है, हमें इन तीनों इक्वेशंस की क्या करनी है, x, y और z की वैल्यू निकालनी है। तो देखो वन बाय वन हम क्या करेंगे, इन तीनों क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। सो देखो फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इक्वेशन को मैंने यहाँ नोट डाउन कर दिया है। अब मुझे क्या करना है, x, y और z की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। तो देखो हमें देखते ही क्या पता चल रहा है कि मेरे पास दो Matrix हैं, एक लेफ्ट हैंड साइड में है और एक राइट हैंड साइड में है, और ये दोनों क्या हैं, बराबर हैं। ठीक है, अब देखो जब भी दो Matrix बराबर होती हैं तो उनके कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स यानी कि सेम प्लेस पे जो भी एलिमेंट्स लिखे होंगे वो बराबर होंगे। जैसे कि यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, फोर लिखा हुआ है। ठीक है, और सेम प्लेस पे यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, y लिखा हुआ है, तो ये दोनों क्या होंगे, बराबर होंगे। ठीक है, तो y की वैल्यू क्या आ गई हमारी, फोर आ गई। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, थ्री लिखा हुआ है। अब सेम प्लेस पे दूसरी Matrix में क्या लिखा हुआ है, z लिखा हुआ है। ठीक है, तो ये दोनों भी क्या होंगे, बराबर होंगे। तो z की वैल्यू क्या आ गई, थ्री आ गई। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, x लिखा हुआ है। अब सेम प्लेस पे क्या लिखा हुआ है, वन लिखा हुआ है, तो ये दोनों क्या होंगे, बराबर होंगे। तो x की वैल्यू क्या आ गई हमारी, वन। तो देखो यहाँ पे हमने x की वैल्यू भी फाइंड आउट कर ली, y की भी कर ली और z की भी कर ली। ठीक है, देखो अगर आप ये एग्जाम में सॉल्व करोगे तो यहाँ पे ब्रैकेट में रीजन लिखना पड़ेगा कि दोनों Matrix बराबर हैं, इसलिए उनके कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स क्या होंगे, इक्वल होंगे। ठीक है, that's why x is equal to में वन, y is equal to में फोर एंड z is equal to में थ्री। ठीक है, तो हमारा फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हो गया है। अब इसको रब करती हूँ मैं और सेकंड पार्ट को सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेकंड पार्ट को लिखेंगे।
X plus y, five plus z, two x y, six five two eight. तो यहाँ पे देखो x प्लस वाई किसके बराबर होगा? सिक्स के बराबर होगा। ठीक है, तो यहाँ लिख देते हैं x plus y is equal to में सिक्स। एक्स वाई किसके बराबर होगा? एट के बराबर होगा। एक्स वाई क्या होगा? एट के बराबर होगा। Y प्लस जेड किसके बराबर होगा? फाइव के बराबर होगा। Five plus z is equal to में फाइव। तो दोनों Matrix बराबर हैं, तो इसलिए हमने दोनों के कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को भी बराबर रख दिया है। ठीक है, x प्लस वाई को बराबर रख दिया सिक्स के, फाइव प्लस जेड को रख दिया बराबर फाइव के, और एक्स वाई को रख दिया बराबर एट। ठीक है, तो देखो फर्स्ट इक्वेशन हमारी ये है, ये हमारी सेकंड इक्वेशन है और ये हमारी थर्ड इक्वेशन है। फर्स्ट इक्वेशन में एक्स वाई दो वेरिएबल है, सेकंड इक्वेशन में भी दो वेरिएबल है, लेकिन थर्ड इक्वेशन में दो वेरिएबल नहीं है, तो ये सॉल्व हो जाएगा डायरेक्ट। तो z की वैल्यू क्या आ गई? फाइव माइनस फाइव, तो z की वैल्यू हमारी निकल गई ज़ीरो। तो हमें z की वैल्यू तो मिल गई। अब क्या करना है, हमें सिर्फ x और y की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। तो देखो फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन में हम क्या करेंगे, सब्स्टिट्यूशन मेथड का यूज़ करेंगे। ठीक है, अगर आपको नहीं पता सब्स्टिट्यूशन मेथड क्या होता है, डोंट वरी, इस पर मैंने एक वीडियो बना रखी है, पहले आप उसको देखना देन इसको देखना, बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। और उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, तो देखो पहले मैं क्या करूँगी, सेकेंड इक्वेशन में से y की वैल्यू को फाइंड आउट कर लूँगी। तो y की वैल्यू क्या आ जाएगा, एट अपॉन एक्स। ठीक है, अब इस y की वैल्यू को मैं इक्वेशन वन में पुट कर दूंगी, eight upon x is equal to में सिक्स। ठीक है, अब देखो एलसीएम लेंगे, x के नीचे कुछ नहीं है तो क्या कर देंगे, वन लिख देंगे। वन और x का एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा, x आएगा। अब देखो वन की टेबल में x कब आएगा, x पे आएगा, और इस x को मल्टीप्लाई कर देंगे न्यूमरेटर से जो कि है x, तो x इंटू एक्स क्या होगा, एक्स स्क्वायर। तो यहाँ आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस का प्लस, x के टेबल में x कब आता है, वन पे, और इस वन को मल्टीप्लाई करेंगे न्यूमरेटर से जो कि है एट, तो एट वन जा एट, तो यहाँ आ गया एट, बाकी हम सेम लिख देंगे। ठीक है, तो हमारे पास इक्वेशन आ गई x square plus eight upon x is equal to में सिक्स। ये x क्या है, ऊपर चले जाएगा मल्टीप्लाई में, x square plus eight is equal to में सिक्स एक्स। ठीक है, अब देखो इस सिक्स एक्स को लेफ्ट हैंड साइड ले आते हैं। अभी क्या है, ये प्लस का है, लेफ्ट हैंड साइड में माइनस का हो जाएगा, तो x square minus six x plus eight is equal to में ज़ीरो।
अब देखो यहाँ हमारे पास एक इक्वेशन बन गई है। अब मुझे इसको क्या करना है, सॉल्व करना है। सॉल्व कैसे करेंगे, हमें इसके फैक्टर्स निकालने पड़ेंगे और फैक्टर निकालने के लिए हमें मिडल टर्म स्प्लिटिंग का यूज़ करना पड़ेगा। अब बोलोगे आप ये क्या है, अगर आपको नहीं पता डोंट वरी, इस पे मैंने एक वीडियो बना रखी है, पहले आप उसको अच्छे से समझना, देन इस क्वेश्चन पे वापस आना, तब आपको अच्छे से समझ आएगा। क्योंकि मैं यहाँ पर अगर मिडल टर्म स्प्लिटिंग समझाऊंगी डिटेल में तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। ठीक है, तो आप पहले उस वीडियो को देखना, देन यहाँ पे वापस आना, और वीडियो का लिंक ऑफकोर्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो देखो इसको फैक्टर निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एलसीएम लेना पड़ेगा। ठीक है, अब देखो एलसीएम लेना किसका है, तो कांस्टेंट, हमारा कांस्टेंट क्या है एट, और एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट जो कि है वन, इनको हम क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। तो एट को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, एट, तो हमें एट का एलसीएम लेना है। इसका एलसीएम लेते हैं, टू फोर जा एट, टू टू जा फोर, टू वन जा टू। ठीक है, अब देखो हमारे पास एलसीएम आ गया। एलसीएम क्या आया हमारे पास, two into two into two. अब हमें ऐसा कॉम्बिनेशन बनाना है कि वैल्यू क्या आए, सिक्स आए, जो कि x का कोफिशिएंट है। ठीक है, तो देखो टू टू जा फोर, अगर फोर को टू से प्लस करेंगे तो क्या आएगा, सिक्स आएगा। ठीक है, लेकिन एक चीज का ध्यान रखना, मुझे प्लस का सिक्स नहीं चाहिए, माइनस का सिक्स चाहिए। तो यहाँ पे हमें माइनस फोर और माइनस टू यूज करना पड़ेगा। ठीक है, क्योंकि माइनस फोर और माइनस टू क्या होता है, माइनस सिक्स होता है। ठीक है, तो x square minus four x minus two x plus eight. ठीक है, अब देखो इन दोनों में कॉमन क्या है, x कॉमन है, तो एक x बाहर आ जाएगा, यहाँ पे दो x है तो एक x बाहर आ जाएगा, तो x बाहर ले लिया, अंदर क्या बचा, एक x बचा और सिर्फ फोर बचा। ठीक है, अब यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, माइनस भी कॉमन लेना पड़ेगा। ठीक है, और टू और एट में क्या कॉमन है, टू कॉमन है। ठीक है, तो देखो यहाँ तो टू कैंसिल हो गया, क्या बचा, सिर्फ x बचा, माइनस हम ऑलरेडी बाहर ले चुके हैं। अब देखो जब भी माइनस कॉमन लेते हैं तो साइन उल्टा हो जाता है, तो प्लस का हो जाएगा माइनस। ठीक है, अब टू हमने बाहर ले लिया है तो अंदर क्या बचेगा, फोर बचेगा। ठीक है, अब इन दोनों में कॉमन लेना है, दोनों में कॉमन क्या है, x माइनस फोर, तो ये x माइनस फोर क्या हो गया, बाहर आ गया है, अंदर क्या बचा, x बचा माइनस और यहाँ पे हमारा टू बचा। ठीक है, इसको यहाँ लिख देते हैं।
X minus four x minus two is equal to में ज़ीरो। तो x माइनस फोर को बराबर रखेंगे ज़ीरो से तो x की वैल्यू आ गई फोर और अगर x माइनस टू को ज़ीरो के बराबर रखा तो x की वैल्यू आ गई टू। अब हमारे पास दो वैल्यू आ गई है। X की एक आई है फोर, एक आई है टू। ठीक है? अगर x की वैल्यू फोर है तो y की वैल्यू क्या होगी? तो हम सेकंड इक्वेशन में अपनी वैल्यू पुट कर देंगे। ठीक है? तो y की वैल्यू पुट कर देंगे इसमें। Y is equal to में टू तो y की वैल्यू क्या आ गई? टू आ गई। अगर x की वैल्यू फोर है तो y की वैल्यू क्या है? टू है। ठीक है? अब देखो, अगर x की वैल्यू टू है तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी? फोर आ गई। सो, अगर x की वैल्यू टू है तो y की वैल्यू क्या आ गई हमारी? फोर आ गई। ठीक है? तो हमारे पास दो केस बन गए। केस वन जिसमें x की वैल्यू क्या है? फोर है तो y की वैल्यू हमारी टू आ गई और z तो हमारे पास ज़ीरो ही है। फिर एक केस टू जिसमें x की वैल्यू क्या है? टू है। अगर x की वैल्यू टू है तो y की वैल्यू फोर है और z तो हमारा सेम ही रहेगा ज़ीरो। ठीक है? सो इधर x y z की वैल्यू ये होगी या फिर ये होगी। ठीक है? तो ये हमारा सेकंड क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। ठीक है? अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़। ठीक है? तो इसको रब कर देती हूँ मैं। थर्ड पार्ट है हमारा, इसमें दिया हुआ है x plus y plus z then दिया है x plus z then दिया है y प्लस z हमें बोला है ये दोनों Matrix क्या है, बराबर है। ठीक है? अब हमने दो पार्ट्स कर लिए हैं, हमें पता है जब दो Matrix बराबर होती है तो उनके कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स क्या है, बराबर होते हैं। ठीक है? तो x प्लस वाई जेड किसके बराबर होगा? नाइन के बराबर होगा। तो मैं लिख देती हूँ x plus y plus z is equal to में नाइन। ठीक है? देन हमें पता है x प्लस जेड बराबर होगा फाइव के, तो यहाँ लिख देती हूँ x plus z is equal to में फाइव। देन हमें पता है y प्लस जेड बराबर होगा सेवन के, y plus z is equal to में सेवन। कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स क्या होंगे? बराबर होंगे और उससे हमें तीन इक्वेशंस मिल गई। ठीक है, ये है हमारी फर्स्ट इक्वेशन, ये सेकंड इक्वेशन और ये हमारी थर्ड इक्वेशन। अब हम क्या करेंगे, सब्स्टिट्यूशन मेथड का यूज़ करेंगे और इसको सॉल्व करेंगे। तो देखो थर्ड इक्वेशन में दिया है कि y प्लस जेड की वैल्यू क्या है, सेवन है। तो फर्स्ट इक्वेशन में हम क्या कर देंगे, y और z की वैल्यू को पुट कर देंगे। तो x plus seven is equal to में नाइन, इसको सॉल्व करेंगे, nine minus seven, x is equal to में आ गया टू।
ठीक है, यहाँ से हमें पता चल गया x की वैल्यू जो कि आ गई टू। अब इस x की वैल्यू को हम पुट करेंगे सेकेंड इक्वेशन में, two plus z is equal to में फाइव, तो यहाँ से हम z की वैल्यू निकाल लेंगे, five minus two is equal to में थ्री, तो z की वैल्यू क्या आ गई हमारी थ्री। ठीक है, अब इस z की वैल्यू का यूज़ करेंगे और हम क्या करेंगे, इक्वेशन थर्ड में पुट कर देंगे। Y plus three is equal to में सेवन, y is equal to में सेवन माइनस थ्री, तो सेवन में से थ्री गए फोर, तो यहाँ पे आ गया फोर, तो y की वैल्यू क्या आ गई हमारी फोर आ गई। तो थर्ड इक्वेशन में हमारी x, y, z तीनों की वैल्यू आ चुकी है। तो हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स कंप्लीट हो गया है। ठीक है, एक बार मैं ब्रीफ दे देती हूँ इस क्वेश्चन का। हमें क्वेश्चन में इक्वेशंस दी थी और कहा था x, y, z की वैल्यू को फाइंड आउट करो, और इक्वेशन में हमें क्या गिवन थी, दो Matrix इक्वल दे रखी थी। ठीक है, अब आपको ये कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि जब भी दो Matrix बराबर होती हैं तो उनका कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट भी क्या होते हैं, बराबर होते हैं। ठीक है, आपको ये चीज़ पता चल जाएगी, वहाँ से आप x और y, z की वैल्यू निकाल सकते हैं। ठीक है, तो इस क्वेश्चन में इतना ही था। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। सो, इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपको मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको सबको समझ आ गया होगा। Thanks for watching.